नमस्कार, ओम शांति। आपके साथ कई लोग व्यवहार में आते हैं, आप अनेकानेक लोगों को मिलते हैं। हो सकता है कि उसमें कई लोग आपसे छोटे हैं, परंतु कभी भी आप अपनी बुद्धि में भी यह नहीं लाओ कि वह व्यक्ति मेरे से छोटा है। न ही उसके साथ ऐसा व्यवहार करो कि जिससे उसको ये फीलिंग आए कि वह आपसे छोटा है। विशेष रूप से परिवार में या जहां वर्क प्लेस पर जो आपकी टीम है, उसमें आपने अगर उनको यह एहसास दिलाया कि वह दूसरे लोग आपसे छोटे हैं, तो क्या होगा कि वो आपको सहयोग नहीं देंगे। जब आवश्यकता होगी तब वह आपके साथ नियम से तो काम करेंगे, परंतु दिल से काम नहीं करेंगे। और अगर मौका लग गया तो आपको नीचे गिराने की भी कोशिश करेंगे, आपके जीवन में वह बाधा रूप बन जाएंगे। इसलिए Wisdom of the day है, इसको अच्छे से समझ लीजिए कि न कोई छोटा है न बड़ा है। जैसे आत्मिक रूप से भी कहते हैं कि भी हम सभी आत्माएं हैं तो हम सभी एक समान हैं। बल उनका रोल अलग हो सकता है, परंतु हम रोल नहीं है, हम तो सोल है। इसलिए सबको एक समान निगाह से देखिए, व्यवहार भी उनके साथ ऐसा ही करिए, तब आप उनका सहयोग पाएंगे, तब वह खुशी खुशी आपको अच्छे वाइब्रेशंस भी प्रदान करेंगे।
Wisdom of the day. While interacting with others in personal or professional setups, we tend to have feelings of superiority over others. This creates hindrances in the flow and exchange of positive feelings, ideas, and a supportive environment. A spiritually mature person sees all as same and equally gifted as a soul. This creates an environment conducive for growth and happiness.